तो इस वीडियो में हम कनेक्ट करने वाले हैं रिएक्ट को नोड से और नोड को मोंगो से। तो ये एक फुल स्टैक फ्लो हम बनाने वाले हैं। तो अगर आप फ्रंट एंड डेवलपर हो और पहली बार फुल स्टैक को ट्राई कर रहे हो तो ये वीडियो ज़रूर देखिए। अगर आपको सिंपल सा डेटा भी बैक एंड में भेजना है तो उसकी शुरुआत यहीं से होगी। तो यहाँ मैं स्टार्ट कर रहा हूँ एक रिएक्ट एप्लीकेशन से। तो React application create React app से बनी हुई है। सिंपल सी एप्लीकेशन, कुछ भी नहीं है इसमें। एक फंक्शन कंपोनेंट यहाँ पे बना हुआ है जो डिफ़ॉल्ट रहता है ऐप, मैंने उसको खाली कर दिया है। तो हम सब कुछ स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे। एक फॉर्म क्रिएट करते हैं और उस फॉर्म से हमको डेटा उठाना है जो हमको बाद में सर्वर पे भेजना है। तो पहले ये टास्क करते हैं। तो रिटर्न में लिखता हूँ और रिटर्न में आप JSX लिखोगे फॉर्म की। तो एक डिव बना देते हैं जिसमें मैं एक फॉर्म बनाऊंगा। तो थोड़ा स्पेस क्रिएट करते हैं, फॉर्म बनाता हूँ। तो फॉर्म में हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं दो इनपुट्स, तो दो टेक्स्ट इनपुट टाइप के भी चलेंगे। तो सिंपल इनपुट टेक्स्ट। अब इस इनपुट टेक्स्ट को डिफ्रेंशिएट करने के लिए आप इन पे कोई लेबल वगैरह पुट कर सकते हो। मैं बहुत सिंपल तरीके से कर रहा हूँ, प्रॉपर तरीका नहीं है ये, लेकिन अभी हमको केवल कनेक्शन करना है बैकएंड से। तो इस तरह से मैंने एक सिंपल यूज़र नेम पासवर्ड, ये दो अलग अलग दिख जाएंगे। फाइनली एक बटन भी चाहिए रहेगा जिससे हम इस चीज़ को भेज सकें। तो एक बटन बना लेते हैं, इनपुट टाइप सबमिट। तो फॉर्म में सबमिट अलाउ होता है तो उससे बटन बन जाता है। तो ये मिनिमम सेटअप हमको रिक्वायर्ड होगा। तो इस चीज़ को पहले चेक कर लेते हैं ये वर्किंग है या नहीं। तो जैसे आप स्टार्ट करते हो npm start, React application start हो जाएगी। तो मैंने ब्राउज़र ओपन कर रखा है एक, तो यहाँ पे ब्राउज़र है। ब्राउज़र में आप ये देख सकते हो जब तक ये स्टार्ट हो रहा है कि आपके पास रिएक्ट डेव टूल्स है या नहीं, वो कई बार आपको काम आ सकता है। यहाँ पे हम कोशिश करेंगे उसके बिना ही काम करने को। तो लोकल होस्ट 3000 पे ये ओपन हो रहा है। तो आप देखो एकदम सिंपल सा। इसमें भी मैं साइड में कंसोल खोल लेता हूँ। तो कंसोल पे काफ़ी सारी चीज़ें हम साइड बाय साइड चेक करते रहेंगे। तो यहाँ पे कंसोल है। अभी ये इसका लेआउट काफ़ी ख़राब आ रहा है, तो लेआउट का ज़्यादा अभी परेशानी नहीं है हमको। तो इस तरह से हम दो इनपुट ले रहे हैं। नेक्स्ट हमको इस इनपुट से डेटा उठाना है, तो इनपुट से या किसी भी चीज़ से डेटा उठाना है तो बेसिकली कोई इवेंट काम आएगा। तो यहाँ पे ऑन क्लिक ऑन चेंज ऐसा कुछ आना चाहिए, तो ऑन चेंज यहाँ पे परफेक्ट लग रहा है, तो ऑन चेंज आप लगा सकते हो। और ऑन चेंज में आप क्या करोगे, एक हैंडलर फंक्शन। तो क्या हैंडलर मैं बनाऊं, हैंडल फॉर्म, ठीक है। तो ये हैंडल फॉर्म नाम से बनाया है, बट इसको दोनों पे मैं पुट कर दूंगा, ठीक है। तो ये हैंडल फॉर्म एक फंक्शन है जो इस इनपुट को ट्रैक करेगा, जो भी चेंजेस होंगे तो ऑन चेंज इवेंट वो कैप्चर कर लेगा। अब यहाँ पे आप ये हैंडलर बनाओ, कांस्टेंट, जो भी हैंडलर का हमने नाम रखा था हैंडल फॉर्म, वो आप यहाँ पे पुट कर सकते हो। इसको मैं एरो फंक्शन की तरह बना रहा हूँ। और सबसे पहले तो चेक कीजिए कि ये दोनों चल रहे हैं या नहीं। कई बार हम बाइंडिंग सही से नहीं करते। तो इसमें फर्स्ट आर्ग्यूमेंट यहाँ पे जो होगा, यहाँ पे जो आता है कॉल होने के बाद, वो है इवेंट। तो इवेंट ऑब्जेक्ट यहाँ पे एक सिंथेटिक इवेंट होता है रिएक्ट में, तो वो यहाँ पे प्रिंट होना चाहिए अगर सही चीज़ काम कर रही है तो। तो अब यहाँ पे मैं टाइप करके देखता हूँ ए बी सी, तो आप देखो ये तीन बार चला है, जितनी बार भी टाइप हुआ है तो इवेंट तो काम कर रहा है, लेकिन इससे वैल्यू क्या लेनी है, तो वैल्यू होती है इवेंट डॉट टारगेट में, टारगेट डॉट वैल्यू, ठीक है। तो event dot target dot value, ये चीज़ वैल्यू लाएगी। तो अब इसको वापस चेक कर लेते हैं, मैं क्लीन कर देता हूँ इसको पूरे सेटअप को। ए बी सी, आप देख रहे हो ए प्रिंट हुआ, फिर ए बी, फिर ए बी सी, तो हर चेंज पे वो वापस वापस चल रहा है और वैल्यू आ रही है। बट अभी इसमें क्या होगा कि जब मैं पासवर्ड में जाऊंगा तब भी ये वन टू थ्री ऐसे काम कर रहा है, दोनों पे सही हैंडलिंग हो गई है वैसे, लेकिन अब प्रॉब्लम आएगी कि आइडेंटिफाई कैसे करें कौन सा क्या है। तो यहाँ पे काम आएगा एक और चीज़ कि मैं दोनों को अलग नाम दे देता हूँ। तो नाम देने के कई तरीके हैं। नेम एक पैरामीटर होता है, आईडी से भी आप डिफरेंशिएट कर सकते हो, लेकिन नेम का एक खास फ़ायदा है कि वो टारगेट में आता है। तो मैं यूज़र नेम और पासवर्ड ये नाम दोनों पे नेम एट्रीब्यूट दे देता हूँ। ये एच टी एम एल एट्रीब्यूट की तरह ही है। अब ये चीज़ भी आएगी, तो इसको मैं यहाँ पे प्रिंट करवा के देखता हूँ। तो टारगेट डॉट नेम, तो अब देख लेते हैं, यहाँ पे वापस आइए, तो ए बी सी, अभी टारगेट इसमें आया नहीं है, कुछ इशू, ओके, यहाँ पे कॉमा की जगह लग गया था। अब वापस से आप जाइए यहाँ पे, ए बी सी तो आप देख रहे हो यूज़र नेम आ रहा है इसके आगे और इसके आगे पासवर्ड आ रहा है। तो अब आप एटलीस्ट बता सकते हो कौन सा वेरिएबल किस फॉर्म से, तो एक सिंगल फॉर्म हैंडलर से ही काम चल जाएगा। तो अब इसको स्टोर करना है तो स्टोर करने के लिए तो स्टेट चाहिए होती है। तो स्टेट के लिए यूज स्टेट हुक यूज़ करते हैं। तो यूज स्टेट हुक आप इंपोर्ट करना पड़ेगा इसको आपको। तो डायरेक्टली अगर इंपोर्ट होता है तो बढ़िया है, जैसे यहाँ पे हो गया, वरना आप इसको मैनुअली इंपोर्ट कीजिए। तो यूज स्टेट में इनिशियल वैल्यू में ब्लैंक ऑब्जेक्ट दे देता हूँ। अब ये इनिशियलाइज हो गया। यहाँ पे फॉर्म हम एक वेरिएबल देंगे, फॉर्म एक ऑब्जेक्ट ही है और सेट फॉर्म उसका सेटर बन जाएगा। तो इस तरह से यूज स्टेट का जो भी डिफ़ॉल्ट सिंटैक्स होता है हम यूज़ करेंगे। अब ये फॉर्म ऑब्जेक्ट में मैं दो चीज़ें स्टोर करना चाहता हूँ, यूज़र नेम, पासवर्ड। तो यूज़र नेम इसकी वैल्यू उठाएगा, पासवर्ड इसकी वैल्यू उठाएगा। तो इस तरह से हम इसको बनाएंगे। तो यहाँ पे क्योंकि हमारे पास दोनों वैल्यू आ ही रही हैं तो मैं सेट फॉर्म कॉल करता हूँ और इसके अंदर आप चाहे तो ऐसे कर सकते हो कि यूज़र नेम डॉट, लेकिन वो अच्छा नहीं रहेगा। तो एक तरीका हम यूज़ करते हैं जिसमें हम कहेंगे कि e dot target dot name और ये की होगी और e dot target dot value, तो ये उसकी वैल्यू हो जाएगी। तो ये चीज़ तो वैलिड होती है, लेकिन वैल्यू तो आप वेरिएबल में दे सकते हो, लेकिन की को आप ऐसे वेरिएबल में डायरेक्टली नहीं दे सकते। तो इसके लिए आप यहाँ पे ये स्क्वायर ब्रैकेट पुट कर दो। तो इससे क्या होगा कि अब ये की की वैल्यू निकाल लेगा, बाद में उसको स्ट्रिंग बना देगा। तो यहाँ पे एक केस में आप ही देख रहे थे यूज़र नेम आएगा, दूसरे केस में पासवर्ड आएगा, तो सही सही आपके दोनों की सेट हो जाएंगे। तो इस चीज़ को एक बार चेक कर लेते हैं कि फॉर्म में सही वैल्यू आ रही है या नहीं। तो क्या करें, कहीं पे भी आप कंसोल में पुट कर सकते हो, बट क्योंकि सेट फंक्शंस का एक इशू क्या है कि ये एसिंक्रोनस होते हैं तो तुरंत यहाँ पे दिखेगा नहीं। बेस्ट है कि यहाँ पे हम इस तरह चेक कर लें। तो मैं यहाँ पे एक पैराग्राफ बना देता हूँ और पैराग्राफ में आप सीधे फॉर्म लिख सकते हैं क्या, तो ये चेक करते हैं हम। ये फॉर्म स्टेट की बात मैं कर रहा हूँ। तो अभी इसमें एक एरर आया है कि ऑब्जेक्ट्स आर नॉट वैलिड. तो ऑब्जेक्ट्स आप नहीं पुट कर सकते सीधे, तो कोई स्ट्रिंग होना चाहिए। तो स्ट्रिंग इसको कैसे बनाओगे, कोई भी ऑब्जेक्ट को स्ट्रिंग बनाना हो तो जेसन डॉट स्ट्रिंगिफाई एक मेथड होता है और इसको फॉर्म यहाँ पुट कर दो। तो अब ठीक है, ये आप देख रहे हो खाली ऑब्जेक्ट आ गया। अब ये खाली ऑब्जेक्ट है, मैं यहाँ पे ए बी सी ऐसा पुट करता हूँ तो देखो ऑब्जेक्ट में की बन गई अपने आप। तो हमारा एग्जम्पशन सही सही था, तो ऐसे डीबग करके चलना चाहिए। फिर ये ए बी सी वैल्यू भी आ गई। उसके बाद में पासवर्ड का देखते हैं, तो अब वन टू थ्री, पर पासवर्ड आ तो गया लेकिन यूज़र नेम गायब हो गया। तो इशू क्या है, आप देख रहे होगे मैं पूरा ऑब्जेक्ट ओवरराइट कर रहा हूँ। ये तरीका सही नहीं है। इससे बेटर तरीका है कि आप इसको पहले जो भी प्रीवियस स्टेट है यानी फॉर्म, उसको डिस्ट्रक्चर कर लो ऐसे, जितनी भी उसकी वैल्यूज़ हैं वो आ जाएंगी। उसके बाद जो नई वैल्यू है बस वो ओवरराइट होगी। तो इस तरीके से लिखना सही रहेगा। I think अब ये सॉल्व हो जाएगा। तो वापस रिफ्रेश करते हैं, A B C one two three. तो अब कुछ भी ओवरराइट नहीं हो रहा, बस ऐड होती जा रही हैं चीज़ें और अपडेट भी हो रही हैं। तो अब हमारे पास वैल्यूज़ आ गई हैं, फॉर्म में हमारे पास वैल्यू है जो हमको सर्वर पे भेजनी है। तो ये था फर्स्ट स्टेप। तो हमारा सब कुछ रेडी है। आप चाहे तो ये डीबगिंग अब हटा सकते हो, ये हमको रिक्वायर्ड नहीं है। अब नेक्स्ट स्टेप है कि सर्वर पे हमको इस फॉर्म वेरिएबल को भेजना है। तो उसके लिए हम एपीआई को कॉल करेंगे। पहले एपीआई क्या है, कहाँ से आई, वो भी हम बनाएंगे, लेकिन एक चीज़ पक्की है कि ये फॉर्म ऑब्जेक्ट हमको चाहिए और इसको हमको भेजना है। तो कौन से एक्शन पे, इस सबमिट पे हम भेजना चाहेंगे। तो एक तो तरीका है सबमिट पे मैं ऑन क्लिक लगा लूँ, पर वो सही तरीका नहीं है। फॉर्म जब भी आप लो तो आप उसमें ऑन सबमिट यूज़ कर सकते हो, ज़्यादा बेटर तरीका है। इसमें ऑन सबमिट में आप एक और हैंडलर पास करोगे, तो हैंडल सबमिट बोल सकते हैं इस फंक्शन को। तो ये भी मैंने अभी बनाया नहीं है, तो यहाँ पे मैं डिक्लेयर कर देता हूँ हैंडल सबमिट, और इस तरह से ये चीज़ है। तो हैंडल सबमिट आ गया। अब हैंडल सबमिट में क्या करना है, यहाँ पे भी एक इवेंट तो आएगा ही, हर चीज़ से आता है इवेंट तो। और आपको बस ये देखना है कि हमारे पास फॉर्म की सही वैल्यू है क्या। तो एक बार यहाँ पे चेक कर लो, कंसोल पे चल रहा है क्या और सबमिट पे आ रहा है क्या। तो पहले फॉर्म में वैल्यू कुछ भी हम पुट करते हैं, A P S one two three. अब ये कुछ भी आ गया। अब सबमिट करते हैं इसको। पहले ये क्लियर कर देता हूँ मैं, अब सबमिट करता हूँ तो वो आया था पर गायब हो गया। तो थोड़े से ये कंसोल लॉग भी मैं हटा देता हूँ, अब नहीं चाहिए बार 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 आ रहे हैं। वापस से एक बार देखते हैं, A B C one two three, submit किया, गायब हो गया। और रीलोड भी हो रहा है यहाँ, आपने देखा होगा। तो ये सब क्यों हो रहा है, तो ये फॉर्म की एच टी एम एल की डिफ़ॉल्ट प्रॉपर्टी होती है कि जब भी सबमिट होता है तो फॉर्म एक तरह से अपने एक टारगेट पेज पे जाता है। तो ऐसा कुछ यहाँ पे टारगेट है नहीं, और रिएक्ट तो वैसे भी सिंगल पेज है, कहीं और जाना नहीं। तो इसको आपको बिहेवियर को रोकना पड़ेगा, और इसके लिए आप कर सकते हो इवेंट में प्रिवेंट डिफ़ॉल्ट। तो बेसिकली ये आपके इवेंट को और आगे जाने से रोक देगा, जिससे कि डिफ़ॉल्ट बिहेवियर रुक जाएगा। तो इससे ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो अब A B C one two three ऐसा करता हूँ सबमिट, तो यहाँ पे आपका सही ऑब्जेक्ट आ रहा है, ये आपको चाहिए था फॉर्म स्टेट में। और इसी को आगे भेजना है। तो पहला काम फिनिश हो गया। को कितना भी बड़ा फॉर्म हो, काफ़ी कुछ ऐसा ही आप करोगे। अब इस हैंडल सबमिट में हमको एपीआई कॉल करनी है, तो एपीआई है नहीं, तो ये पार्ट एकदम नया है। हम एक नोड सर्वर स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे, चाहे आपने आज तक नहीं बनाया हो तो आप बना सकते हैं। तो मैं स्टार्ट करूँगा अपने डेस्कटॉप से। तो मेरा डेस्कटॉप है यहाँ पे और इसमें एक न्यू फोल्डर मैं बनाता हूँ जिसमें कि नोड सर्वर नाम से मैं एक बना लेता हूँ। तो नोड सर्वर एम्प्टी फोल्डर है, इसमें हम अपना इनिशियलाइज करेंगे NodeJS। तो इसके लिए एक और वी एस कोड विंडो में ओपन करता हूँ, तो दो अलग-अलग विंडो होंगी और इस विंडो में इस फोल्डर को ओपन कर लेता हूँ। तो ओपन करता हूँ फोल्डर, तो आपको नोड सर्वर यहाँ ओपन किया। तो आप और तरीके से भी कर सकते हो, बाद में भी चेंज, लेकिन इस तरीके से मैं कर रहा हूँ। और अब करना क्या है, इसी डायरेक्टरी में आप टर्मिनल कमांड प्रॉम्प्ट खोल लीजिए, जैसे मेरे वी एस कोड में इंटीग्रेटेड है तो यहाँ से मैं खोल लेता हूँ। और आपको npm init minus y ये कमांड डालना है। तो अब मैं क्या अज्यूम कर रहा हूँ कि आपने NodeJS सर्वर इंस्टॉल किया हुआ है। तो NodeJS सर्वर कैसे इंस्टॉल होता है, नेट पे NodeJS टाइप कीजिए, उसका स्टेबल वर्जन डाउनलोड कीजिए, वन क्लिक इंस्टॉल होता है मोस्टली। तो उसके बाद आपको नोड और npm दो कमांड मिलेंगी, वही हम यहाँ यूज़ लेने वाले हैं। तो npm init minus y ये कमांड से कोई भी नोड प्रोजेक्ट इनिशियलाइज हो जाता है। तो एंटर करते हैं इसको, तो यहाँ पे पैकेज जेसन आ गया। माइनस वाई से आपके सारे डिफ़ॉल्ट ऑप्शन आ गए। अगर आप केवल npm init लिखते तो आपको कुछ क्वेश्चन पूछता। तो यहाँ पे ये इनिशियलाइज हो गया। तो ये ज़रूरी है ताकि आपकी जो भी नोड एप्लीकेशन है वो ऑर्गेनाइज रहे, उसकी डिपेंडेंसी। अब मेन चीज़ करते हैं, index.js, ये सर्वर की मेन स्क्रिप्ट है। तो वैसे नोड एक जावास्क्रिप्ट का आप कह सकते हो कंपाइलर ही होता है, उस रन एनवायरनमेंट होता है, तो उसमें जावास्क्रिप्ट रन होती है। तो यहाँ पे सबसे पहला चेक तो यही कीजिए कि इसमें जावास्क्रिप्ट चल रही है क्या। तो कंसोल लॉग हेलो, और मैं नीचे लिखूंगा नोड index.js। तो अब रन करो तो यहाँ पे हेलो आ गया, तो मतलब नोड तो आपका सही से इंस्टॉल्ड है, काम भी कर रहा है। अब एक एक्चुअल सर्वर बनाते हैं, वेब सर्वर। तो वेब सर्वर बनाने के लिए एक पैकेज आता है express, और ये डिफैक्टो है। डिफैक्टो मतलब कि नोड ने ऐसा बोला नहीं कि ये डिफ़ॉल्ट है, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट हर कोई इसी को यूज़ करता है अपना वेब सर्वर बनाने के लिए।
तो रिक्वायर express ऐसा आपको लिखना है। ये रिक्वायर वाला तरीका जो है ये कुछ कुछ इंपोर्ट जैसा ही है। लेटेस्ट Node में आप इंपोर्ट स्टेटमेंट भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन अभी मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। पुराने Node में थोड़े कंपैटिबिलिटी इशू हैं तो हमेशा रिक्वायर ही यूज़ करना होता है। तो मैंने इस तरह से लिख दिया। अभी आपको ये बस रिक्वायर express, तो रिक्वायर express से अपने आप तो डाउनलोड होगा नहीं, तो जैसे रिएक्ट में करते हो वैसे ही आपको npm install करना पड़ेगा। तो npm install express आप कर लो। तो npm install express, तो रिएक्ट में भी इस तरह से आपने डिपेंडेंसी डाउनलोड की होंगी, तो ये डिपेंडेंसी यहाँ पे पैकेज जेसन में दिखाने लग जाएगा। इंस्टॉल होने के बाद यहाँ पे express का जैसे फोर वर्जन है वो आ गया। तो ये चीज़ हो गई। अब सर्वर बनाना है। सर्वर बहुत ही आसानी से बनता है। आप एक सर्वर वेरिएबल बनाइए और उसमें express को इनिशियलाइज कर दीजिए, तो यहाँ एक express का इंस्टेंस बन जाएगा सर्वर में। इसके बाद सर्वर पे एक कमांड लिखनी होती है, लिसन। तो लिसन एक तरह की लिसनर है, एवर रनिंग कमांड। इसमें पहला आर्ग्यूमेंट पास कर रहे हो 8080 पोर्ट नंबर, यानी एक वर्चुअल पोर्ट ओपन हो जाएगा आपके कंप्यूटर में और उस पर आपका सर्वर चलेगा। तो अब इस पोर्ट पे कोई भी रिक्वेस्ट आएगी तो ये सुन रहा होगा। तो कंसोल लॉग सर्वर स्टार्टेड। तो ये कॉल बैक मैंने इसलिए लिखा है कि अगर सब कुछ सही चला तो ये सर्वर स्टार्टेड कमांड प्रिंट हो जाएगी। तो अब रन करके देखते हैं वापस कंसोल से। तो टर्मिनल में मैं index node index js run करता हूँ, सर्वर स्टार्टेड आ गया और ये कर्सर अब जा नहीं रहा है, मतलब आप इस रनिंग प्रोसेस में ही हो, अब आप और कमांड यहाँ नहीं पुट कर सकते। तो server is a ever running process जब तक उसको आप बंद नहीं कर देते, और ये ज़रूरी है ताकि क्लाइंट जब भी कोई रिक्वेस्ट करे तो वो लिसन कर रहा हो और वो इस पोर्ट पे लिसन करता है। तो ये आप हार्ड कोड ना करें, वेरिएबल में भी दे सकते हैं। अब नेक्स्ट चीज़ आती है जो सबसे पॉपुलर है, एपीआई बनाना। तो हम एक सिंपल सी एपीआई बनाते हैं। तो सर्वर पे आपको एक मेथड लिखना होता है, तो उसका नाम होता है जैसे गेट। ये गेट वगैरह एच टी टी पी मेथड्स हैं, बट यहाँ पे उन्हीं के नाम से मेथड बनाए हुए हैं। तो जैसे गेट है, पोस्ट है, पुट, डिलीट, आपने सुने भी होंगे। तो गेट सबसे पहले सबसे इजी होता है। इसमें हम एक देंगे पाथ, इसको आप पाथ कह सकते हो, सर्वर में इसको एंड पॉइंट भी बोला जाता है, इसी को एपीआई भी बोलते हैं। तो सर्वर में जैसे मान लो आपका सर्वर गूगल डॉट कॉम है, तो स्लैश डेमो नाम का एक पाथ बन जाएगा। तो इसमें सेकंड चीज़ होगी रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स, ये कॉल बैक की तरह दे रहा हूँ मैं। तो एक फंक्शन है, फंक्शन में रिक्वेस्ट पहले आती है फिर रिस्पॉन्स आता है। रिक्वेस्ट क्या है, जब भी फ्रंट एंड से कोई डेटा आएगा तो इस रिक्वेस्ट के ऊपर ही आएगा वो, तो इस ये एक तरह का ऑब्जेक्ट ही है। और रिस्पॉन्स वो ऑब्जेक्ट है जो आपको वापस फ्रंट एंड को भेजना है, यानी रिएक्ट को हमारे केस में।
तो ज़रूरी नहीं है रिएक्ट ही हो, कुछ भी हो सकता है, बट ये एक तरह का कन्वेंशन है। नाउ रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स, इनके बारे में डिटेल से देखना है तो NodeJS की Playlist में हमने काफ़ी कुछ बताया हुआ है कैसे HTTP request बनती है। तो स्टार्ट करता हूँ मैं रिस्पॉन्स से कि पहले हम एक डिफ़ॉल्ट रिस्पॉन्स भेजते हैं। तो जैसे सेंड, इसका बहुत ही ईजी तरीका है, लाइक अ प्रिंट जैसे होता है। तो रिस्पॉन्स डॉट सेंड में क्या होगा कि जब भी कोई हेलो को बुलाएगा, चाहे कुछ भी आप भेजो या ना भेजो, तो हेलो आपको हमेशा रिटर्न में भेजेगा, मतलब डेमो आपको हमेशा रिटर्न भेजेगा हेलो। तो अब इसको कैसे बुलाया जाए? गेट का फ़ायदा ये है कि जब आप ब्राउज़र में यूआरएल कुछ लिखते हो तो इस सर्वर का यूआरएल है लोकल होस्ट 8080 स्लैश डेमो, तो इससे ये चल जाएगा। पर यहाँ पे आ रहा है कैनॉट गेट डेमो। इशू क्या है? इशू ये है कि सर्वर एवर रनिंग है, पर ये अभी पुराना कोड चला रहा है, तो मैं इसको कंट्रोल सी से किल करता हूँ, वापस से चलाता हूँ, तो अब अपडेटेड कोड आ जाएगा। अब रिफ्रेश करते हैं तो हेलो आ गया। तो सर्वर आपका चल गया, आपकी एपीआई आपको एक टेक्स्ट भेज रही है, ये जेसन नहीं है, टेक्स्ट भेज रही है। अब तो ये गेट रिक्वेस्ट आप सीधे यूआरएल से चला सकते हो, तो ये तो है। पोस्ट रिक्वेस्ट आप यूआरएल से नहीं चला सकते। नाउ नेक्स्ट स्टेप होगा कि एपीआई आपने ब्राउजर से चलाई है, क्या इसको आप रिएक्ट से चला पाते हो? तो पहले तो इस एपीआई, सिंपल सी एपीआई को चलाते हैं और फिर ऐसी ही एक एपीआई में डेटा भेजेंगे, जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है। तो आप अपने फ्रंट एंड कोड पे चले जाइए। तो फ्रंट एंड कोड यहाँ पे है, इसमें आपको पहले तो सिंपल एपीआई कॉल करनी है, तो मैं इस सबमिट में ही कर लेता हूँ क्योंकि हमको अल्टीमेटली इसी में ही भेजना होगा। तो इसके लिए हम यूज़ करेंगे फेच। क्यों? क्योंकि ये इनबिल्ट है और कोई रीज़न नहीं है। जनरली मैं एक्सियोस एक लाइब्रेरी यूज़ करना पसंद करता हूँ, पर यहाँ पे हम फेच यूज़ कर लेते हैं। तो फेच में पहला आर्ग्यूमेंट होता है यूआरएल। तो यूआरएल क्या होगा? यही आपका यूआरएल होगा। इसको कॉपी कर लो आप चाहे क्रोम से। तो यूआरएल आ गया, ये स्ट्रिंग में होना चाहिए। उसके बाद में यहाँ पे आप पुट करोगे एक ऑब्जेक्ट। इस ऑब्जेक्ट में आप और ऑप्शंस देते हो, जैसे मैंने आपको बताया था कि रिक्वेस्ट गेट टाइप की होती है, तो वो भी यहीं पे ही पता लगेगा। तो मेथड गेट, ठीक है, ये गेट और जो नोड में आपने डॉट गेट लिखा है उसका रिलेशन है कि यहाँ पे गेट लिखोगे तभी उस वाले पाथ पे जाएगा, वरना नहीं जाएगा। तो रिक्वेस्ट का एक टाइप होता है। इसके अलावा भी कुछ चीज़ें यहाँ हम दे सकते हैं, पर आई थिंक अभी इतनी रिक्वायर्ड है। अब फेच के साथ इशू क्या है कि ये है एक एसिंक ऑपरेशन, वो आप समझ ही सकते हैं कि सर्वर पे जाने में टाइम लगेगा, तो अवेट इस पे आप लगा सकते हो ताकि इसका रिस्पॉन्स आ जाए। तो इसके लिए एसिंक लगाना पड़ेगा ऊपर, और कांस्टेंट मैं इसमें रिस्पॉन्स मान लेता हूँ।
तो आप देन लगा के प्रॉमिसेबल भी कर सकते हो, बट अभी हम अवेट यूज़ कर रहे हैं। तो ये रिस्पॉन्स किस तरह का होगा यहाँ पे चेक करते हैं। तो मैं ये कंसोल में आपको रिस्पॉन्स दिखा देता हूँ। तो एक्सपेक्ट तो हम यही कर रहे हैं कि डेमो से वही रिस्पॉन्स आए, जैसे वो हे जो आया था वो आए, या हेलो जो हमने यहाँ से भेजा था। तो लेट्स गो और इसको चलाते हैं। अभी यूज़र नेम पासवर्ड पे आपका फोकस नहीं होना चाहिए क्योंकि ये हम भेज ही नहीं रहे। तो अब मैं सबमिट को कॉल करता हूँ तो यहाँ पे कुछ एरर आ गया है और ये एरर हिट होगा ब्लॉक्ड बाय कोर्स पॉलिसी। तो कोर्स मतलब क्रॉस ओरिजिन, क्रॉस ओरिजिन ठीक है, उसमें क्या इशू है क्रॉस ओरिजिन? ओरिजिन से मतलब होता है सर्वर। तो जैसे यहाँ पे ये सर्वर जो है वो है लोकल होस्ट 8080 और ये रिएक्ट का भी एक सर्वर है लोकल होस्ट 3000। तो रिएक्ट का सर्वर क्यों है? वेब डेवलपमेंट जब आप करते हो तो रिएक्ट भी एक सर्वर पे ही चल रहा होता है, जो डेवलपमेंट सर्वर है वो भी एक तरह का नोड सर्वर ही है। तो वहाँ पे इशू आ रहा है कि आप एक सर्वर से दूसरे सर्वर पे रिक्वेस्ट कर रहे हो। ये कैसा है, जैसे मान लो गूगल डॉट कॉम फेसबुक को रिक्वेस्ट भेज रहा है तो वो अलाउड होगा तभी तो वो भेज पाएगा, वरना तो ये सिक्योरिटी इशू है। तो इसलिए बाय डिफ़ॉल्ट ये चीज़ें ब्लॉक्ड होती हैं। तो इसको अलाउ आप कर सकते हो सर्वर से। अगर सर्वर कहता है कि मेरे पे कोई भी रिक्वेस्ट कर सकता है, मैं अलाउ करता हूँ, तो वो हो जाएगा। तो आपको सर्वर पे जाके एक चेंज करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ नोड पे एक कोर्स अलाउ कर देता हूँ। तो उसके लिए एक पैकेज आता है, उसका नाम भी कोर्स ही है और रिक्वायर आपको करना होगा और यहाँ पे आप लिख दो कोर्स। तो सारे इंपोर्ट्स ऊपर होने चाहिए। तो यहाँ मैं कोर्स पुट कर देता हूँ। ये भी पैकेज में साथ नहीं आता है। मैं एक और टर्मिनल खोल लेता हूँ और इसमें ये npm install आप कर दो, npm install कोर्स आप कर दो। तो npm install course से वो इंस्टॉल हो जाएगा। अभी प्रॉब्लम क्या आएगी कि ये जो कोड मैं अपडेट कर रहा हूँ वो लाइव अपडेट हो नहीं रहा है, क्योंकि ये बार बार सर्वर रीस्टार्ट करना पड़ेगा। तो इस इशू को हटाना है तो आप npm install minus g nodemon ये कर सकते हैं। तो नोडमॉन एक सॉफ्टवेयर है जो कंटिन्यूसली चेक करता रहता है फाइल को और डेवलपमेंट में सही यूज़ होता है। तो माइनस जी का मतलब है ग्लोबली आप इंस्टॉल कर रहे हो पूरे सिस्टम पे, यानी आपको एक बार ही इंस्टॉल करना पड़ेगा, फिर आप किसी भी प्रोजेक्ट में फ्यूचर में यूज़ कर सकते हो। तो अब मैं, मेरे पास तो इंस्टॉल्ड है, तो मैं नोडमॉन इंडेक्स जेएस कर लेता हूँ। इससे सर्वर बार बार रीस्टार्ट होता रहेगा जब भी रिक्वायरमेंट है। तो जैसे अभी सर्वर चल ही रहा है, कोई इशू नहीं है। अब जैसे अब मैं कोर्स को इस पर अप्लाई करूँगा, तो अभी कोर्स मैंने लगाया नहीं है, तो कोर्स कहाँ पे लगाओगे? तो आपको ये सर्वर में यहाँ पे लिखना होगा डॉट यूज़, ज़्यादातर एपीआई से पहले इसको लगाना होता है। और ये जो चीज़ हम बना रहे हैं वो उसको कहते हैं मिडलवेयर। जब भी आप ये डॉट यूज़ लिख रहे हो वो मिडलवेयर होता है। तो एक तरह से आप मान लो क्लाइंट और सर्वर के बीच में मिडलवेयर्स होते हैं, वो रिक्वेस्ट को चेंज कर सकते हैं। तो मिडलवेयर आपने ऐड किया तो यहाँ पे आप बस इसको ऐसे लिखना है कोर्स। मिडलवेयर पे डिटेल हमने अपनी नोड की Playlist में बना रखी है, काफ़ी सारे मिडलवेयर भी बता रखे हैं। अब आप कोर्स लग गया है, यहाँ सर्वर भी स्टार्ट, कोई एरर नहीं आ रहा है। अब होपफुली सब ठीक हो जाएगा। सबमिट करते हैं तो यहाँ रिस्पॉन्स तो आया है, और रिस्पॉन्स में आप देखोगे तो मैं एग्जैक्ट वो हेलो नहीं देख पा रहा हूँ, बट काफ़ी कुछ है। और इसमें ओके आया है, स्टेटस 200। स्टेटस 200 होता है कि सब कुछ सही है, वहाँ से रिस्पॉन्स सही आया है, पर हमको दिख नहीं रहा है कि एक्चुअल वैल्यू क्यों क्या है। तो अब इसके लिए आप क्या कीजिए कि रिएक्ट में फेच डेटा को सीधे नहीं लाता है, उसको प्रोसेस करना पड़ता है। तो ये जो रिस्पॉन्स है इसको आपको प्रोसेस करना पड़ेगा और उसके लिए कुछ मेथड्स होते हैं। तो मैं जैसे रिस्पॉन्स डॉट टेक्स्ट एक मेथड यूज़ करता हूँ और ये भी एसिंक्रोनस होता है, तो इस पर भी आपको अवेट लगाना पड़ेगा। तो मैं अवेट लगा देता हूँ और कांस्टेंट किसी चीज़ में आप इसका रिजल्ट ले लो, मे बी डेटा बोल देते हैं इसको, तो डेटा में है और यहाँ डेटा को प्रिंट करके देखते हैं। तो रिस्पॉन्स तो प्रिंट था, अब डेटा प्रिंट करते हैं। तो लेट्स ट्राई नाउ. तो सबमिट करना है, तो अब हेलो आ रहा है, तो आपका काम बन गया। बेसिकली आपके पास दो स्टेप्स हैं फेच में, वो आपने किए, पहले रिस्पॉन्स और फिर टेक्स्ट। ये टेक्स्ट केवल टेक्स्ट के लिए काम कर रहा है, जेसन भेजोगे तो यहाँ पे जेसन लिखना होगा। नाउ लेट्स चेंज इट, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स करते हैं। और हमको तो गेट एपीआई से कुछ लेना देना नहीं, क्योंकि हमको तो भेजने हैं ये वेरिएबल्स, यूज़र नेम और पासवर्ड, जो कि हैं फॉर्म में, ठीक है, फॉर्म वेरिएबल में है। तो उसके लिए बेटर रहता है पोस्ट। गेट क्यों ख़राब होता है ये भी देख सकते हो आप कि गेट से आप यहाँ पे जो भी डालोगे वो ऊपर आ जाएगा, तो ये थोड़ा सा सिक्योर भी नहीं है कि ऊपर क्वेरी में ये सब आ जाता है, तो ये क्वेरी स्ट्रिंग कहलाता है। तो यहाँ पे ये चीज़ आ जाती है, तो पोस्ट चीज़ों को थोड़ा सा हिडन भेजता है। तो मेथड को मैं कर देता हूँ पोस्ट, पर यहाँ से करने से कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा। पहले हम नोड में जाके इसको पोस्ट बनाते हैं। तो पोस्ट कैसे बनाएंगे, यहाँ पे आप जाओ, इसको पोस्ट लिख दो, ठीक है, तो ये पोस्ट बन गया। और ये डेमो एपीआई नाम चाहे सेम रख लेते हैं, और रिस्पॉन्स अभी है नहीं। दूसरी चीज़, कि कंसोल लॉग में मैं जो वेरिएबल्स आएंगे उनको प्रिंट कराऊंगा। तो यहाँ पे वो वेरिएबल्स हम लाते, पर वहाँ से भेजे नहीं है हमने वेरिएबल। तो लेट्स गो बैक और अब रिएक्ट पे आते हैं। तो पोस्ट मेथड है, देन आप वेरिएबल भेजोगे एक बॉडी में, बॉडी होती है हर रिक्वेस्ट की, ये भी आप डिटेल में देखना चाहो तो वीडियोस देख सकते हो डिस्क्रिप्शन में। तो बॉडी में कोई भी डेटा आप भेज सकते हो। तो यहाँ पे हमारा डेटा है फॉर्म, तो इस तरह से मैंने भेज दिया। अब इसमें इशू क्या है कि जब फेच ज़्यादा प्रोसेस नहीं करता है चीज़ों को, तो वो इसको एज इट इज़ भेजने की कोशिश करेगा, और क्योंकि ये ऑब्जेक्ट है तो ये बॉडी से कंपैटिबल नहीं है। बॉडी में नेटवर्क में जनरली स्ट्रिंग्स भेजे जाते हैं, तो यहाँ पे भी आप जेसन डॉट स्ट्रिंगीफाई करो और उसमें फॉर्म पुट करो तो ये सही से चलेगा। ठीक है, इसके अलावा एक और चीज़ आपको ऐड करनी पड़ेगी, वो है हेडर्स। तो हेडर्स ये होते हैं कि वो एडिशनल इन्फॉर्मेशन बताते हैं कि आप क्या भेज रहे हो या डेटा किस टाइप का है या रिक्वेस्ट किस टाइप की है। तो उसमें आपको मेंशन करना पड़ेगा कंटेंट टाइप। जैसे आप भेजो कि भाई मैं ये टेक्स्ट भेज रहा हूँ कि क्या भेज रहा हूँ, तो यहाँ पे आप इसका माइम टाइप बता सकते हो, इसको माइम बोलते हैं, मल्टीमीडिया। तो एप्लीकेशन जेसन, तो ये प्रॉपर तरीका है हेडर्स में इसको भेजने का। तो ये सब एक्सियोस में नहीं करना पड़ता, इसीलिए मैं ज़्यादा वो यूज़ करता हूँ, बट अभी के लिए ठीक है। आपने बॉडी में डेटा भेज दिया, हेडर आपको ये पुट करना पड़ा, स्पेलिंग आप ध्यान रखिए एग्जैक्टली मैच होनी चाहिए, गड़बड़ होगा तो ये जाएगा नहीं, और बाकी प्रोसेस सेम है। ठीक है, शायद ये टेक्स्ट नहीं, यहाँ जेसन आएगा वापस, तो वो बाद में देखते हैं। अब क्या ट्राई करके देखें, तो हमने सब कुछ रखा है, तो अभी ट्राई कर लेते हैं, बाद में देखेंगे क्या मिसिंग है। One two three submit submit. तो यहाँ हेलो रिस्पॉन्स में आ रहा है, वो तो इसलिए क्योंकि वहाँ पे आपने सीधे हेलो लिखा हुआ है, पर सर्वर पे क्या कुछ गया, तो आप सर्वर को ओपन करके देखो, तो सर्वर में क्या हो रहा है, यहाँ पे कुछ भी नहीं आया, यहाँ पे ब्लैंक दिख रहा है मेरे को, तो कंसोल लॉग में मैंने लिख भी नहीं रखा। तो ये रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में आएगा, तो ये रिक्वेस्ट अभी तक यूज़ नहीं ली थी ना, इसमें बॉडी में ये आता है। तो अब सर्वर रिस्टार्ट हुआ, अब एक और बार ट्राई मारते हैं। अभी तो ये दोनों लिखे हुए ही हैं, तो वापस से मैं सबमिट करके देखता हूँ, तो वापस से हेलो आया, पर यहाँ पे अनडिफाइंड आ रहा है, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी अनडिफाइंड है। तो यहाँ एक प्रॉब्लम है कि express में बाय डिफ़ॉल्ट वो बॉडी जो पार्ट होता है रिक्वेस्ट का उसको अलाउ नहीं करता, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि आप बॉडी भेजें तो एक्स्ट्रा वो उसको ऐड नहीं करता। तो उसके लिए एक पैकेज आएगा बॉडी पार्सर, वो आपको एज अ मिडलवेयर अटैच करना पड़ेगा।
तो मिडलवेयर जैसे हमने कोर्स वाला किया था, और बॉडी पार्सर इस तरह से ये लाइब्रेरी होती है। तो आप ये ध्यान रखना कि यहाँ तो कोई भी वेरिएबल नाम दे सकते हो, इधर लाइब्रेरी का नाम रिक्वायर में सेम होना चाहिए, तो बॉडी पार्सर। तो ये रिक्वेस्ट जो आप वहाँ से भेज रहे हो उसके अंदर की बॉडी को पढ़ पाएगा। आ तो अभी भी रहा होगा डेटा, लेकिन वो उसको पढ़ नहीं पा रहा है। तो बॉडी पार्सर, और इसी को भी ऐसे ही पुट करोगे server dot use body parser. अभी बॉडी पार्सर सीधे ऐसे यूज़ नहीं कर सकते, इसमें दो मेथड होते हैं। एक है जेसन, तो मेरे को जेसन ही चाहिए क्योंकि वही मैं भेज रहा हूँ, तो अभी हम वही लगाते हैं। दूसरा यूआरएल इनकोडेड है, वो भी आप लगा सकते हो दूसरी तरह की रिक्वेस्ट में, नॉर्मल फॉर्म्स में। तो ये लग गया। तो अब बॉडी इसको पढ़ने में आएगी। तो अब सबमिट करते हैं, वापस यहाँ जाते हैं, तो अब देखो सर्वर में यूज़र नेम पासवर्ड दोनों आ गए सक्सेसफुली। अब रिस्पॉन्स भी तो वापस भेजते हैं। मैं ये रिक्वेस्ट डॉट बॉडी भेज देता हूँ। अब एक और चीज़ ध्यान रखना, ये सेंड की जगह अब आप जेसन यूज़ करो, वो ज़्यादा स्पेसिफिक है। तो जेसन आपने भेज दिया, तो अब सेव किया सर्वर। अब आप रिएक्ट में जाके देख सकते हो, वैसे शायद हमको जाना ही नहीं पड़ेगा वहाँ पे, इसको वापस से सबमिट करते हो तो अब देखो यहाँ पे ये आया। तो हमारे पास रिस्पॉन्स ये रिएक्ट में आया है वापस, रिस्पॉन्स सही वही आ रहा है। तो एक तरह से आपने जो भेजा था वही आपको वापस भेज दिया। तो एक पूरा सर्कल कंप्लीट हो रहा है, सर्वर तक डेटा भेजा, सर्वर से आपने वापस ले आए। ये थोड़ा स्ट्रिंग की तरह आ रहा है, इसका रीज़न हमारी कोडिंग। तो हमारी कोडिंग में हमने ऐसा किया है कुछ, हमने रिस्पॉन्स को टेक्स्ट की तरह पार्स किया है। तो यहाँ पे जेसन आप पुट करो, ये मेथड होता है, तो वो सही आएगा। अब आप सबमिट करो तो ये देखो एक ऑब्जेक्ट की तरह प्रॉपरली आ गया है। तो फर्स्ट स्टेप कंप्लीटेड, मतलब हमने database तक अभी नहीं गए हैं, हमने नोड तक हमारा कनेक्शन बन गया है। डेटा आप भेज सकते हो, डेटा आप वापस भी ला रहे हो। नेक्स्ट है database लाना। तो database के लिए हम कुछ यूज़ करेंगे जिसको बोलते हैं mongoose। तो mongoose क्या है, ये एक तरह का लाइब्रेरी है, आप कह सकते हो। जनरली इनको O R M, O D M बोलते हैं लाइब्रेरीज को। बेसिकली आपका जो database है उसको एक ऑब्जेक्ट पे मैप कर दिया जाएगा। आप इस केस में जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट सोच सकते हो। तो जब आप उस जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट को चेंज करोगे तो database में चेंज हो जाएगा। और ऐसे ही database से जब डेटा पढ़ के आओ लाओगे तो वो भी एक जावास्क्रिप्ट ऑब्जेक्ट की तरह आपको दिया जाएगा। तो आपके लिए एज ए डेवलपर काम आसान हो जाएगा। आपको MongoDB की सारी क्वेरीज नहीं पढ़नी पड़ेंगी, वैसे वो काफ़ी सिमिलर ही होती हैं। तो ये लाइब्रेरी एक तरह से डिफ़ॉल्ट है, काफ़ी लोग इसको यूज़ करते हैं। तो हम इसके डॉक्स में जाते हैं और क्विक स्टार्ट वाला सेक्शन यूज़ करूँगा मैं। तो इसको यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको npm install इसको करना है, जैसे सब में करते हैं। तो कहाँ इंस्टॉल कर रहे हैं हम? नोड में।
तो इसमें दूसरी विंडो में मैं जाता हूँ और यहाँ पे इसको इंस्टॉल कर देता हूँ। तो npm install mongoose, तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो mongoose MongoDB नहीं है, कहीं आप कंफ्यूज ना हो, और नहीं वो MongoDB पे जाके इंस्टॉल होता है, ऐसा कुछ नहीं है। ये NodeJS के अंदर ही रहने वाली एक लाइब्रेरी है। तो ये इंस्टॉल हो गई। इंस्टॉल होने के बाद इसको भी आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो जैसे हम करते हैं रिक्वायर, तो टॉप पे आप इसको भी रिक्वायर कर लो। फिर mongoose में सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आप कनेक्ट करो। ये कनेक्शन क्या करेगा, mongoose को कनेक्ट कर देगा आपके MongoDB database से। तो अब MongoDB database, जब मैं database बोलता हूँ तो जनरली उसका मतलब होता है database सर्वर, वो भी एक सर्वर होता है। तो database सर्वर को आपको स्टार्ट करना पड़ेगा कनेक्शन से पहले। तो कैसे करेंगे, तो इसके लिए एक चीज़ मैं एज्यूम करता हूँ कि आप नेट पे जाके MongoDB का जो भी डिफ़ॉल्ट कम्युनिटी सर्वर है वो इंस्टॉल कर लो, और उसके Videos हमने बना रखे हैं कैसे इंस्टॉल होता है वो। उसके बाद में आपको एक कमांड रन करनी है mongo तो ये कहीं से भी रन कर सकते हो ग्लोबली। तो mongo जैसे ही रन किया तो ऐसा कुछ आया। यहाँ पे मेरा ये शटडाउन हो गया है और इसका रीज़न है कि इसको ये कोई पाथ नहीं मिला है डेटा डायरेक्टरी। तो जो डिफ़ॉल्ट वो सोचना चाहता था, डिफ़ॉल्ट database जहाँ वो रखना चाहता था, वो उसको मिला नहीं। तो ऐसा कई बार हो जाता है परमिशंस के इशू की वजह से। तो मैं क्या करता हूँ, मैं डेस्कटॉप पे जाता हूँ और डेस्कटॉप पे क्योंकि मैंने फोल्डर बनाना इजी है तो मैं वहाँ पे एक फोल्डर बना रहा हूँ जिसका नाम है database. जैसे ऑलरेडी एक database है तो मैं इसका नाम डेटा रख देता हूँ। तो डेटा नाम से मैंने एक फोल्डर बनाया। अब ध्यान ये रखना कि डेस्कटॉप जैसी जगह पे मत बनाना, क्योंकि आप वहाँ से कभी डिलीट कर दोगे तो आपका database भी डिलीट हो जाएगा। तो इसको सिक्योर जगह पे बनाना होता है, but just for this example. तो mongo d hyphen hyphen D B path, तो डी बी पाथ ऑप्शन में आप पुट कर सकते हो कि कहाँ पे है। तो अभी क्योंकि मैं डेस्कटॉप में ही हूँ यहाँ पे लोकेशन, तो आप लोकेशन दे सकते हो डॉट स्लैश, जिसका मतलब होता है कि सेम डायरेक्टरी, सेम डायरेक्टरी में डेटा नाम की जो फोल्डर है, आप कहो कि वही मेरा database है, वहाँ पे रख दो। तो अब ये सारी फाइल्स उसके अंदर बनाएगा। अब ये स्टार्ट हो गया है और कुछ कमांड्स और ये सब लॉग्स देगा। अब ये बंद नहीं होना चाहिए, तो ये भी सर्वर की तरह हमेशा चलता रहेगा। इसको आप मिनिमाइज कर दो, इसको बंद नहीं करना है। सर्वर, ये भी सर्वर है, नोड भी सर्वर है, तो दोनों चलते रहने चाहिए। अब नेक्स्ट है कि मोंगो से आपको इसको कनेक्ट करना है।
तो mongoose का कनेक्शन स्ट्रिंग आप यहाँ से देख सकते हो। मैं रिकमेंड करूँगा हमेशा डॉक्यूमेंट से इसको कॉपी करना, बिकॉज काफ़ी बार, कई सालों से कई बार चेंज हो गया है इसका सिंटैक्स। तो अब क्या करना है, इसमें आप देख सकते हो ये मेन फंक्शन चला रहा है जो यहाँ पे लिखा हुआ है, और कैच इसने लगाया है, अगर कोई एरर आता है database में तो वो आ जाएगा। तो इस मेन फंक्शन में काम की चीज़ केवल इतनी है कि mongoose डॉट कनेक्ट कोई एक फंक्शन लिखा हुआ है, उस फंक्शन से आप कनेक्ट हो जाओगे MongoDB database में। तो MongoDB database में क्या चीज़ है, पहला है इसका एक यूआरएल है यहाँ पे। अब ये यूआरएल कुछ कुछ वेब यूआरएल जैसा है, फ़र्क ये है कि यहाँ एचटीटीपी नहीं है, MongoDB है जो उसका प्रोटोकॉल है। यहाँ पे ये जो चीज़ है ये एक तरह से लोकल होस्ट ही है, बट आईपी एड्रेस फॉर्म में लिखा हुआ है। और ये इसका पोर्ट नंबर, ये डिफ़ॉल्ट पोर्ट नंबर MongoDB का यही होता है। और टेस्ट इसकी जगह आप कुछ और बना सकते हो, तो मे बी हम डेमो या फिर हम I think demo is good, तो डेमो नाम से अगर मेरा कोई और database नहीं हुआ तो आप डेमो नाम से बना सकते हो। तो यहाँ पे पुट करो तो ये अपने आप बना देगा database जब आप पहली बार यूज़ करोगे। तो इतना ठीक है। एक और चीज़ मैं करता हूँ कि यहाँ पे अवेट के बाद में कंसोल लॉग में ऐसा लिख देता हूँ डीबी कनेक्टेड। इससे क्या होगा कि पता लग जाएगा कि सही चल रहा है या नहीं। तो अब नीचे टर्मिनल जाते हैं सर्वर वाले पे, इसको सेव करते हैं। तो अब देखो ये रीस्टार्ट हो रहा है सर्वर, और सर्वर स्टार्टेड डीबी कनेक्टेड दोनों आ रहे हैं, मतलब दोनों चीज़ सही चल रही हैं, सर्वर में भी कोई एरर नहीं है और कनेक्ट भी हो गया है। तो ये था फर्स्ट स्टेप। इस चीज़ को करना काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे भी काफ़ी सारी मिस्टेक हो जाती है या आपका कनेक्शन नहीं है। तो यहाँ तक आप रीच कर गए हो तो अब बात आती है एक स्कीमा बनाने की और डेटा को सेव करने की। तो वो देखते हैं क्या है। तो यहाँ पे मैं कॉपी कर रहा हूँ इन्हीं के डॉक्यूमेंट से स्कीमा। वैसे ये सब अलग-अलग फाइल्स में जाता है स्कीमा वगैरह और ये, बट हम एक ही फाइल में करते जा रहे हैं जस्ट फॉर, बस आप इसका ध्यान रखना कि mongoose आप ये सब रिक्वायर आप टॉप पे करो, फिर आप कनेक्शन करो, फिर स्कीमा कनेक्शन से पहले भी हो सकता है वैसे, पर ये कोड आप ऊपर लिखें, उसके बाद में मिडलवेयर्स वगैरह लिखें और लास्ट में एपीआई वगैरह लिखें। तो ये सीक्वेंस थोड़ी इंपॉर्टेंट है। और सर्वर आप चाहें तो सर्वर कहीं पे भी लिख सकते हैं, लेकिन सर्वर कम से कम मिडलवेयर से ऊपर होना चाहिए। तो एक सीक्वेंस आप मेंटेन करें वरना गड़बड़ हो जाएगी। तो स्कीमा में क्या देना है, तो यहाँ पहले तो स्कीमा का नाम बदलते हैं। तो हमारा कैसा डेटा है, हमारा एक यूज़र का डेटा है, तो मैं उसी हिसाब से यूज़र स्कीमा बोल देता हूँ उसको, ठीक है। ये बाकी इसके कीवर्ड्स हैं। और हमारे पास क्या डेटा है, हमारे पास है यूज़र नेम जो है स्ट्रिंग, और हमारे पास है पासवर्ड, जो एक स्ट्रिंग ही है। तो ये एक तरह का वैलिडेशन है, मतलब आप कह रहे हो कि स्ट्रिंग टाइप का ही होना चाहिए, कोई और टाइप का अलाउड नहीं है, मोस्टली स्ट्रिंग। उसके अलावा बहुत सारे वैलिडेशंस आप लगा सकते हो स्कीमा में। आप मोंगो के हमारे वीडियो देखो, उसमें ये सब डिटेल में एक्सप्लेन्ड है। यहाँ पे हमको उससे ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं है, तो मैं बस इतना सा वैलिडेशन लगाता हूँ। नेक्स्ट चीज़, स्कीमा से डायरेक्टली कुछ भी नहीं होता है, स्कीमा तो एक टेम्पलेट होता है, तो आपको बनाना पड़ता है एक मॉडल। तो मॉडल क्या है? जब ये स्कीमा से आपको कोई भी एक क्लास बनानी है तो उसको मॉडल बोलते हैं। तो यहाँ पे कई चीज़ें हैं, आप ये तो हमारा कांस्टेंट है तो मैं इसका नाम यूज़र रखता हूँ। ये जो है ये एक्चुअल मॉडल का नाम है, तो यहाँ यूज़र रखते हैं। तो ये मॉडल से क्या होगा, जो आप मॉडल का यहाँ पे नाम रखोगे स्ट्रिंग में, वही आपके database में आपकी टेबल्स जो बनेंगी, यानी database में उनको कलेक्शन बोलते हैं MongoDB में, उनके नाम यहीं से डिसाइड होंगे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर ये कुछ और भी हो तो चलेगा, लेकिन जनरली हम इसको याद रखने के लिए यही नाम देते हैं, पर ये नाम डायरेक्टली आपके database को इम्पैक्ट करेगा। अब यहाँ पे भी आप यूज़र स्कीमा पास कर दो। तो अब क्या हुआ, ये मॉडल क्रिएट हुआ है जिसका नाम है यूज़र और उसमें ये स्कीमा अटैच्ड है, और ये सब हमने इस यूज़र में स्टोर कर लिया। अब ये यूज़र वेरिएबल जो है ये क्लास की तरह एक्ट करेगा। क्लास से आप हमेशा कुछ ऑब्जेक्ट्स बना सकते हो। तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है mongoose, बट अगर database आप डायरेक्टली करो तो बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है। तो अभी के लिए आप याद कर सकते हो कि स्कीमा है जस्ट एक जहाँ पे हमको देना होता है किस टाइप का डेटा आ रहा है, उसको फिल्टर करता है, वैलिडेट करता है, उसके बाद में एक मॉडल बनाना पड़ता है। तो अगर आपके पास एक टेबल है तो एक स्कीमा बनेगा, एक मॉडल बनेगा, दो टेबल है तो दो स्कीमा दो मॉडल। तो इस तरह से एक स्कीमा एक मॉडल ऐसे बनता जा रहा है। नेक्स्ट, अब जैसे ये यूज़र है इसको यूज़ करते हैं। अब बस ऑलमोस्ट हमारा काम हो चुका है। तो यहाँ पे क्योंकि हमने डेटा जो भेजा था ये हमने वापस बस भेज दिया था, इसको सेव नहीं किया कहीं भी, तो अब इसको सेव कर सकते हो database में। क्या लिखना होगा, let user equal to, अब ये क्या है, आपने अगर क्लास वगैरह कभी यूज़ किया है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड तो आप ये समझते होंगे कि ये एक नया ऑब्जेक्ट बना है। तो यूज़र जो मॉडल हमने ऊपर डिफाइन किया था उससे हम एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं और ये ऑब्जेक्ट काम आएगा, ये एक तरह से database में जो भी चेंज करने हैं वो इस ऑब्जेक्ट पे कीजिए और सेव कीजिए। तो आपको database में नहीं जाना है, बस इस यूज़र ऑब्जेक्ट को मैनिपुलेट करना है, ठीक है। तो ध्यान देना, ये चीज़ क्लास का नाम है, ये न्यू कीवर्ड है, उससे एक नया ऑब्जेक्ट बन रहा है। ये ऑब्जेक्ट आपने अपने मन से नाम रखा है, मैंने इसका नाम यूज़र रख दिया है। अब यूज़र में क्या था, database में आप एक तो यूज़र नेम सेव करना चाहोगे, वैसे ये फील्ड इससे मैच होना चाहिए, ठीक है, ये यहाँ से मैच होना चाहिए। तो आपने दो ही फील्ड बोले। अब इसकी वैल्यू कहाँ से आएगी, तो हमारे पास रिक्वेस्ट में है दो चीज़ें, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी में हमारे पास यूज़र नेम है और क्या है हमारे पास, पासवर्ड है, तो हमारे पास पासवर्ड भी है और यहाँ पे भी हमारे पास पासवर्ड है। तो यूज़र नेम और पासवर्ड दो चीज़ें आपके पास आ गई। अब थोड़ा सा अगर आप यहाँ पे मैं थोड़ा सा डिटेल में बताना चाहूँगा क्योंकि कंफ्यूजन हो सकता है। रिक्वेस्ट डॉट बॉडी आई है फ्रंट एंड से, तो ये जो यूज़र नेम आया है वो वहाँ से आपने जो भी डेटा का नाम भेजा होगा बॉडी के अंदर उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। याद करो वहाँ स्टेट में यूज़र नेम और पासवर्ड थे, तो अगर इसका कुछ और भी नाम होता तो चलता, क्योंकि इससे कोई मतलब नहीं है हमारे database को। अब आप यूज़र डॉट यूज़र नेम में जो आपने अभी बनाया है और आपने डिफाइन किया है कि ये स्कीमा में यूज़र नेम नाम की चीज़ जा सकती है, तो वो होगा। मतलब यहाँ पे कहने का मतलब इतना सा है कि अगर सपोज आप इसकी जगह यहाँ कहते हैं ये ईमेल है, तो आपको फ्रंट एंड से आप ईमेल भेज सकते थे और बैक एंड में आप यूज़र नेम में उसको सेव कर सकते थे। लेकिन कन्वेंशन ये है कि दोनों जगह नाम सेम रखो। तो ये आया है फ्रंट एंड से, ये है आपका मॉडल, मॉडल से बनने वाला ऑब्जेक्ट। अभी भी सब कुछ जावास्क्रिप्ट में चल रहा है, कुछ भी सेव नहीं हुआ है database पे। तो सेव करने के लिए अब आएगा एक सेव फंक्शन। तो ये सेव फंक्शन है mongoose का, इससे आपका database में ये चीज़ सेव हो जाएगी। तो खास बात यह है कि ये भी एसिंक्रोनस है, जनरली कोई भी इनपुट आउटपुट होता है वो एसिंक्रोनस होता है, तो इस पर भी अवेट आप लगा दो, ठीक है। तो अब अवेट लगाओगे तो यहाँ पे एसिंक भी लगाना होगा, तो ये सेव हो जाएगा। और इसका रिजल्ट आपको देखना है कि रिजल्ट आया या नहीं, क्या आया। तो कांस्टेंट डॉक लिखूंगा मैं। डॉक क्यों लिख रहा हूँ, क्योंकि जो भी चीज़ सेव होती है database में उस रिकॉर्ड को हम डॉक्यूमेंट बोलते हैं नो सीक्वल की टर्म में। MongoDB एक नो सीक्वल है, तो डिटेल में वहीं आप Playlist पे जाके देख सकते हो। तो एक डॉक्यूमेंट क्रिएट होगा, ठीक है। अब कंसोल लॉग में मैं यही करता हूँ, रिक्वेस्ट डॉट बॉडी तो हम कई बार भेज चुके हैं, उसको वापस चेक करने की जरूरत नहीं है। तो मैं कंसोल लॉग में डॉक को चेक करता हूँ और मे बी उस डॉक को ही भेज देता हूँ, ठीक है।
तो दैट्स इट. तो अब क्या हो रहा है, आपका डेटा यहाँ सक्सेसफुली आ रहा है जो हम चेक कर चुके हैं, इन दोनों में डेटा होगा वो यहाँ पे सेव हो जाना चाहिए। तो देखते हैं, बस वही पार्ट रिक्वायर्ड है। तो जाते हैं हमारे फ्रंट एंड पे, रिफ्रेश करते हैं, A B C one two three submit आपने किया तो यहाँ आप देख रहे हो कुछ आया है। ये फ्रंट एंड पे तो आ ही रहा था क्योंकि जो आप वहाँ भेज रहे थे, अब बस database वाला वापस भेज रहा हूँ मैं सेव्ड। तो पासवर्ड यूज़र नेम तो ठीक है, लेकिन ये क्या है, वी और आईडी, ये database के अंदर बने हैं। तो वर्जन नंबर तो mongoose खुद ऐड करता है और आईडी एक तरह से mongoose बनाता है, लेकिन MongoDB में बाय डिफ़ॉल्ट जब भी कोई चीज़ सेव करते हो किसी भी database में एक प्राइमरी की होना ज़रूरी है, एक यूनिक आईडी, तो वो यहाँ बनी है। तो ये आप बैकएंड पे भी देख सकते हो, यहाँ पे ऑब्जेक्ट आईडी इस तरह से ये बना हुआ है, सेम ही चीज़ है, वहाँ जाके वो स्ट्रिंग में कन्वर्ट हो गई। तो ये एक एडिशनल चीज़ डेटा में हमेशा सेव होगी। तो ये तो हमने देखा कि ये डेटा सेव हुआ है, लेकिन एग्जैक्टली database में क्या है उसको देखने के लिए या तो आप टर्मिनल से database एक्सेस कर सकते हो, जो आप हमारे MongoDB वाले Playlist में देखो, या फिर मैं आपको एक ईजी तरीका बताता हूँ कि कोई यूआई टूल आप ले सकते हो। तो मैं एक रोबो थ्री टी टूल यूज़ करता हूँ। बाय डिफ़ॉल्ट आजकल मोंगो कंपास आता है, उससे आप कर सकते हो, ये भी काफ़ी सिंपल है। तो अब जैसे डेमो है, ये डेमो हमारा database है, इसमें जाते हैं, कलेक्शन है, यूज़र्स है, इस पर क्लिक करते हैं तो आप देखो A B C one two three. तो क्या हुआ, यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट, इसको डॉक्यूमेंट बोलेंगे, वो सेव हो गया और आईडी भी है, यूज़र नेम है और वर्जन है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आ गई इसमें, वर्जन का कोई इंपॉर्टेंस अभी नहीं है आपके लिए, तो ये सेव्ड है। अब आप चाहे सर्वर को बंद कर दो MongoDB के और वापस चालू करो, ये सेव्ड है, एक तरह से फाइल्स की तरह सेव हो गया है डेटा, तो अब परमानेंट हो गया एक तरह से आपकी हार्ड डिस्क में। एक और चीज़ पुट करते हैं, एक से क्या होगा, तो हम D E F four five six ऐसा कुछ पुट करते हैं, सबमिट करते हैं, तो ये एक और डेटा सेव हो गया होगा। यहाँ पे भी दिख रहा है, हम कंसोल में भी प्रिंट करवा रहे हैं, और रोबो थ्री टी में आप जाके चेक करो तो यहाँ पे रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पे भी अब दो डेटा, दो डॉक्स सेव हो गए हैं, तो दोनों सेव हो गए। तो database में आप अब सेव कर पा रहे हो, और database से एक तरह से आप वापस रिसीव भी कर रहे हो, मतलब डायरेक्टली तो नहीं, पर मैं क्योंकि सेव का ही आउटपुट यहाँ पे वापस भेज रहा हूँ तो मैं तुरंत जो डॉक सेव हो रहा है उसको वापस फ्रंट एंड पे भी भेज रहा हूँ। लेकिन आप वैसा नहीं करना चाहोगे, इन रियल लाइफ आप चाहोगे कि मैं कोई क्वेरी करूं और एग्जिस्टिंग सारे डेटा जो भी हैं यूजर्स हैं उनकी एक लिस्ट आ जाए मेरे सामने, तो वो वाली क्वेरी अब बनाते हैं। तो होपफुली ये आपको समझ में आया होगा, क्रिएट किया है हमने डेटा, तो यहाँ पे आप एक चीज़ याद रख सकते हो कि database में क्रड ऑपरेशंस होते हैं, जो होते हैं क्रिएट, रीड, अपडेट, डिलीट। तो क्रिएट हमेशा पोस्ट से होता है। तो ये जो मैंने बनाया वो क्रिएट था। और जब रीड करना होता है तो गेट रिक्वेस्ट करनी होती है। तो ये एक तरह का स्टैंडर्ड है, REST API, रेस्ट एक स्टैंडर्ड है, उसमें यही मेथड्स यूज़ करने होते हैं। तो अब एक गेट बनाते हैं। पहले हमने गेट बनाया था, शायद उसी को मैंने कन्वर्ट कर दिया। तो सर्वर में डॉट गेट, और आप चाहे तो ये डेमो यूज़ कर सकते हो। वैसे मैंने डेमो लिखा है पर इसको आपको यूज़र कर देना चाहिए था, बट लेट्स सी, अभी मैं डेमो यूज़ करता हूँ ये दिखाने के लिए कि आप गेट और पोस्ट सेम पाथ बना सकते हो, लेकिन वो अलग अलग ट्रीट किए जाएंगे। तो यहाँ पे डेमो और रिक्वेस्ट रिस्पॉन्स और इस तरह से, और यहाँ पे आपको क्वेरी करनी है database से। अब एक चीज़ का ध्यान रखिए कि जब क्रिएट होता है बस उसी केस में आपको एक नया ऑब्जेक्ट बनाना होता है। मतलब आप क्लास से नया ऑब्जेक्ट कब बनाओगे? जब ऑब्जेक्ट है नहीं, नया बनाना है, तो ही ये न्यू यूज़र काम आता है। अदरवाइज आप हमेशा यूज़र में सीधे क्वेरी कर सकते हो, यानी इस क्लास को यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो ध्यान रखिए मॉडल को न्यू मॉडल तभी लिखना होता है जब नया ऑब्जेक्ट बनाना होता है, अदरवाइज मॉडल में सीधे ही मेथड्स होते हैं। जैसे इसमें एक फाइंड मेथड है, तो फाइंड जैसे आप समझ पा रहे होगे ये फाइंड करेगा सारे डॉक्स, और इसमें आप कंडीशन दे सकते हो कि कौन से डॉक्स। तो यहाँ पे मैं एक एम्प्टी ऑब्जेक्ट देता हूँ, इसका मतलब है कोई कंडीशन नहीं है, सारे डॉक्स मेरे को रिटर्न कर दे। वैसे कंडीशन वगैरह दी जा सकती हैं, ये हमने अलग से वीडियोस में एक्सप्लेन किया है, बट अभी के लिए वैसा ही करते हैं। इसको भी अवेट कर देते हैं, रीड ऑपरेशन को भी। और यहाँ पे आपके पास आएंगे डॉक्स। डॉक्स क्यों बोल रहा हूँ मैं? क्योंकि फाइंड में एक से ज़्यादा आएगा तो वो एक तरह की अरे होगी। तो ये एरे को आप प्रिंट करवा सकते हो या कंसोल में, या फिर मैं सीधे ही थोड़ा सा रिस्पॉन्स डॉट जेसन में इसको पुट कर देता हूँ, फ्रंट एंड पे ही देख लेंगे। तो रिस्पॉन्स डॉट जेसन डॉक्स, देखिए इतना सा ही लिखना था। यहाँ आप कंडीशन देते तो फिल्टर भी कर सकते थे, जैसे लिख सकते थे कि यूज़र नेम ए बी सी, तो वो फिल्टर हो जाता, बट अभी के लिए मैं सारे रिटर्न कर रहा हूँ। तो डेमो बन गया होगा। अब क्योंकि ये गेट है तो सबसे पहले टेस्ट करना बहुत ही आसान है। आप जाके यहाँ पे ही लिख दो लोकल होस्ट गेट, सीधे एच टी एम एल से ही, सॉरी डेमो, तो गेट रिक्वेस्ट हो गई और इसमें ये चल रहा है, आपका दोनों जो डॉक्यूमेंट है वो आ गए हैं। पर ये चीज़ मैं नहीं चाहता, मैं चाहता हूँ कि हम रिएक्ट एप्लीकेशन में जाएं और रिएक्ट में यहाँ पे हम कोई लिस्ट क्रिएट करें जिसमें सारे हमारे जितने यूज़र सेव्ड हैं वो दिखाई दें। तो बैक टू रिएक्ट, तो सबसे पहले क्या करना होगा, एक फेच रिक्वेस्ट और बनानी होगी। क्यों? क्योंकि आपको अब गेट के लिए एक फेच करना है। तो उसके लिए मैं एक अलग मेथड बना देता हूँ, सेम को ये नहीं यूज़ करेंगे, और इसका नाम रख देता हूँ मैं गेट यूज़र्स। तो गेट यूज़र्स एक का फंक्शन होगा और ये फंक्शन में आप फेच करोगे। वैसे हम पोस्ट का फेच कर चुके हैं, पूरा आप कॉपी कर सकते हो क्योंकि ऑलमोस्ट ऐसा ही रहने वाला है। फ़र्क क्या होगा, यहाँ तो डेमो है वो मैंने सेम रखा है, लेकिन मेथड मैंने बदल दिया है, मैंने यहाँ पे गेट कर दिया है, ठीक है। तो गेट में JSON stringify form, okay, body आपको नहीं चाहिए, बॉडी में आप कुछ भी नहीं भेज रहे हो। हेडर्स भी आप शायद इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि रिक्वेस्ट में आप नहीं बताना चाह रहे, आप कुछ भेज ही नहीं रहे हो, तो हेडर्स भी आप हटा सकते हो। नाउ नेक्स्ट थिंग, ये भी एसिंक होगा, तो डेटा जेसन, जेसन तो वहाँ है ही, तो ये सारा चलना चाहिए। तो गेट यूजर कॉल करके देखते हैं, सीधे तो कॉल कर नहीं सकते आप रिएक्ट में से, तो यूज इफेक्ट हुक काम आएगा। तो यूज इफेक्ट कॉल करते हैं, इसमें पहला फंक्शन, तो पहला फंक्शन देते हैं और साइड में ये डिपेंडेंसी हमेशा दे देनी चाहिए, लूप बन जाएगा वरना। तो अब इसमें क्या करना है, गेट, तो गेट यूजर्स, तो गेट यूजर्स को कॉल कर लिया। तो गेट यूजर्स ये मेथड है, कॉल होगा, इसे फेच में कॉल हो जाएगा। जो ब्राउजर पे अभी जैसा सा आया था वैसा ही एक्सपेक्ट कर रहे हैं हम, तो एप्लीकेशन चलते ही हो जाना चाहिए ये तो। तो आप ब्राउज़र पे जाओ, यहाँ पे वैसे आ भी गया है शायद, या फिर इसको मैं हटा देता हूँ। अब रिफ़्रेश करके देखते हैं, तो अभी कुछ नहीं आया है वैसे, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी नहीं आ रहा है, तो यूज़ इफेक्ट चला नहीं है। तो क्या रीज़न हो सकता है, तो मैं यहाँ शायद सेव करना भूल गया हूँ बस। तो आप इसको सेव कर दो। अब आप देखो तो यहाँ पे आ गया है रिस्पॉन्स। तो आप देखोगे तो इसमें सब कुछ सही लग रहा है। अब अगर आप ये सोच रहे हो कि दो बार क्यों आया, तो डेव मोड में जब भी रिएक्ट आप चलाते हो तो साइड इफेक्ट्स दो बार चलते हैं, वो टेस्टिंग के लिए किया जाता है ताकि आपने प्योर फंक्शन बनाया या नहीं, तो वो कोई गलती नहीं है। तो ज़ीरो वन दो ऑब्जेक्ट है और इसमें वही database वाला आ रहा है, तो परफेक्ट है, हमारे पास डेटा आ गया। अब डेटा को दिखाना है, दिखाना है तो मैप में पुट कर सकते हो, तो मैं यहाँ पे फॉर्म के बाद में ही बना देता हूँ। एक डिव बनाते हैं, एक यूएल बनाएंगे, और यूएल के अंदर एल आई होते हैं, एल आई लिस्ट आइटम में पुट कर सकते हैं जो भी यूजर्स वहाँ सेव हुए हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि इसको मैप से लूप करना पड़ेगा और मैप बनेगा किसी वेरिएबल पे। तो अगेन स्टेट की बात आ जाती है, तो टॉप पे जाते हैं, कुछ स्टेट वेरिएबल बनाते हैं। तो मैं स्टेट वेरिएबल बनाता हूँ यूज़र्स और सेट यूज़र्स, और इनिशियली कोई भी यूज़र नहीं है तो ब्लैंक एरे इनिशियलाइज करते हो। अब यूज़र्स में जो भी रिजल्ट होगा वो हमको सेव करना है। तो रिजल्ट कहाँ पे आ रहा है? गेट यूज़र्स के अंदर आ रहा है। कहाँ पे? इस डेटा में। और डेटा एग्जैक्टली क्या है? ये एरे ही है, और ये एरे ही आपको मैप में चलानी है। तो काफ़ी सिंपल है। ये कंसोल लॉग हटाते हैं, इसकी जगह सेट यूज़र्स कर देते हैं, और अब आप इसमें डेटा पुट कर सकते हो, मतलब ये ऑब्जेक्ट भी पुट करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो सेट सेट यूजर्स इस तरह से आ गया। नाउ मैप में लगाना है इसको, तो आप लिखिए यहाँ पे यूजर्स डॉट मैप। मैप में क्या होता है, एक आइटरेटर, यूजर नाम लिख देता हूँ उसका मैं, और आगे ये एल आई आ जाएगा, और यहाँ पे इसको बंद कर देते हैं। तो करना क्या है, users dot map L I, और इसमें आप लिखोगे क्या चीज़ लिखनी है, यूज़र सीधे तो हम नहीं लिखेंगे, तो हम इसमें लिखेंगे यूज़र डॉट यूज़र नेम। ठीक है, इस तरह से अब इसको चेक करते हैं कि ये काम करेगा क्या। तो यहाँ पे मैंने मैप का जो है वो सही से बंद नहीं किया है, तो आप ये पैरेंथेसिस पुट कर दो, अब बंद हो गया। लेट्स सी, तो अब ये A B C D E F आ गया है। वैसे आपको पासवर्ड भी दिखाना है तो काफ़ी फनी है कि हम पासवर्ड दिखा रहे हैं, लेकिन just for this example password, तो यहाँ वार्निंग आ रही है की से रिलेटेड, वो हम देखेंगे, पर यहाँ पे सही रिजल्ट आ गया है। आप देख रहे हो कि A B C one two three और D E F four five six ऐसे कुछ आ रहा है, तो सब सही चल रहा है। और अगर मैं इसको नया कुछ ऐड करता हूँ, जैसे एक्स वाई जी और कुछ भी आप पुट कर दो और सबमिट कर दूँ, तो ये यहाँ से डॉक्यूमेंट तो वापस आ रहा है क्योंकि रिस्पॉन्स में दिखा रखा है हमने, पर यहाँ पे नहीं अपडेट हुआ। क्यों? क्योंकि यूज इफेक्ट केवल एक बार चल रहा है। इस प्रॉब्लम को आप खुद सॉल्व कर सकते हो, कमेंट में बता सकते हो कैसे सॉल्व होगा ये। अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ रिएक्ट ऐप तो ये आ जाएगा। तो database में तो ये सेव हुआ है, वो आप database में जाके भी चेक कर सकते हो। अब यहाँ की की प्रॉब्लम आ रही है, जब भी है तो की एक बनानी पड़ती है। जब तक database नहीं था की हमेशा ही आपको दिक्कत देती रहेगी, पर अच्छी बात यह है कि अब आपके पास database है तो आप की पुट कीजिए और यहाँ पे आपके पास यूनिक आईडी है। आप यूज़र में अंडरस्कोर आईडी, तो यूज़र एक एक ऑब्जेक्ट को हम बोल रहे हैं जो मैप में चल रहा है, उसमें अंडरस्कोर आईडी है, आपने देखी होगी जब सेव होती है तो आती है, तो वो हमेशा यूनिक ही होती है database की आईडी, तो वो आप पुट कर सकते हो। तो ये इशू भी चला जाएगा। तो अब चला गया। ओके, आई थिंक मैंने कुछ गलत पुट कर दिया है, सेव नहीं किया, तो वापस रिफ्रेश करो तो ये इशू भी चला गया। तो अब इसमें आपने क्या अचीव किया, आप देखो एक बार पूरा हम फ्लो रिवाइज करते हैं। आपने एक फुल स्टैक एप्लीकेशन एक तरह की बना ली है और इसमें सारा काम स्टार्ट हुआ था फ्रंट एंड से। फ्रंट एंड में आपने कोई वेरिएबल्स रखे थे, प्लेन जावास्क्रिप्ट भी हो सकती है। नेक्स्ट आपने एक रिक्वेस्ट भेजी थी, ठीक है। अब इस पॉइंट में क्या हो सकता है कि या तो आपने जो रिक्वेस्ट भेजी है वो गई नहीं, या फिर नोड के पास वो नहीं जा पा रही। तो यहाँ पे अगर आप डीबगिंग करना चाहो इस लिंक में, तो एक तरीका मैं आपको और बताता हूँ, वो है नेटवर्क टैब। तो आप नेटवर्क टैब में जा सकते हो और यहाँ पे सारी रिक्वेस्ट दिखती हैं। तो मैं इसको क्लीन कर देता हूँ। अब आप जैसे मान लो कुछ भी एक बनाते हो, डेमो एक डॉक्यूमेंट वन टू थ्री फोर कुछ भी, यहाँ पे आप अब सबमिट करते हो तो यहाँ पे आपको ये दो रिक्वेस्ट दिख रही हैं। वैसे एक प्री फ्लाइट है, सेकंड वाली सही है, इसमें आप देखोगे भी तो स्टेटस आ रहा होगा दो दो सौ, तो ये वाली सक्सेसफुल है। इस पर क्लिक करके देखो तो ये एक तरह से आपकी रिक्वेस्ट है। तो इसमें सारी चीज़ें हैं कि कहाँ पे गई रिक्वेस्ट, कौन सी टाइप की है, जैसे पोस्ट है, ओके यानी ये सक्सेसफुल हुई, कोई प्रॉब्लम भी होगी तो यहाँ पे दिखाई देगी वो, कंटेंट टाइप वगैरह भी यहाँ से ही हेडर्स आप देख सकते हो, और भी बहुत सारी इंफॉर्मेशन है, डिटेल हमने Playlist में बता रखी है। पेलोड, पेलोड वो डेटा है। कई बार क्या होगा कि रिक्वेस्ट तो भेज दी, पर क्या गारंटी है कि आपने ये जो फॉर्म में डेटा भेजा था वो सही से गया या नहीं। तो यहाँ पे पेलोड में क्लियरली है कि रिक्वेस्ट में ये पेलोड भी गया है, तो यहाँ ये भी चेक हो सकता है। अब है कि अच्छा रिस्पॉन्स क्या आया, तो यहाँ पे आगे एक रिस्पॉन्स भी होता है, तो यहाँ रिस्पॉन्स भी आपको क्लियरली दिख रहा है कि आपसे ये एक डॉक्यूमेंट आया। तो सब कुछ आप यहाँ पे भी चेक कर सकते हो नेटवर्क रिक्वेस्ट में, अगर कुछ गड़बड़ हो रहा है तो, और सक्सेसफुल है तो भी चेक कर सकते हो। सपोज यहाँ से सब कुछ सही लग रहा है बट रिस्पॉन्स नहीं आया बस, तो नेक्स्ट स्टेप होता है कि आप जाओ और अब आपको चेक करना होगा नोड सर्वर। तो नोड सर्वर में यहाँ कंसोल लॉग यहाँ पे होता है इसका नोड में टर्मिनल, तो यहाँ पे चीज़ों को प्रिंट करके देखो। जैसे यहाँ डेमो है तो यहाँ पे देखो कि रिक्वेस्ट आई या नहीं, रिक्वेस्ट में बॉडी चली या नहीं, और आपका सर्वर कहीं आपने रीस्टार्ट करना भूल तो नहीं गए, तो वो सारी चीज़ तो यहाँ पे है। तो स्टेप बाय स्टेप चलो, पहले फ्रंट एंड से आप यहाँ लाओगे डेटा, फिर यहाँ से database में, ऐसे ही database से डेटा वापस आता है नोड में और नोड से जाता है आपके पास वापस। तो ये हर लिंक पे कहीं पे भी गड़बड़ हो सकती है, तो उसको आप कैच कीजिए, अदरवाइज सब कुछ ऐसे परफेक्ट चलेगा। तो यहाँ हमने कंप्लीट किया है एक फुल स्टैक एप्लीकेशन का बहुत छोटा सा एग्जाम्पल, पर इस एग्जाम्पल में ऑलमोस्ट सारी प्रोसेस हुई है जो भी एक फुल स्टैक में होती है। एपीआई क्रिएशन, डेटा वहाँ भेजना नोड सर्वर पे, वहाँ से database और वापस फेचिंग, ये चीज़ें और कॉम्प्लिकेटेड हो सकती हैं, क्वेरी ज़्यादा हार्ड हो सकती है। हमारी दो Playlist हैं, एक नोड की एक मोंगो की, वो आप देखिए उसमें सारी डिटेल्स दी गई हैं, तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा। अब इसके अलावा आपको कोई ऐसा वीडियो चाहिए जो काफ़ी बेसिक है तो आप कमेंट में मेंशन कर सकते हैं। ये कोड आपको गिटहब पे मिल जाएगा, उसका लिंक मैं प्रोवाइड कर दूंगा।